नमस्कार लाइफ वीद नवीन यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत हैं मैं हूँ नवीन और मैं एक नेचुरोपैथी डोक्टर हूँ और मैं आपको अपनी वीडियोज में बताता हूँ कि आप कैसे नेचुरोपैथी से मैक्सिमम बिमारियों का इलाज कर सकते हैं औ और होस्पीटल के भारी भरकम बिलों से आप बच सकते हैं आप सब को मैं बताना चाहूंगा कि हम रूटीं में बहुत सारी नेचुरोपैथी चीजों को यूज करते हैं अपने खाने में, अपने डेली रूटीन में बस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस चीज से कौन सी विमारी आपके ठीक रहेगी और कितनी मात्रा में आपने क्या चीज यूज करनी है मेरा टारगेट यही है कि आपके किचन से ही मैक्सिम मिमारियों का घर बैठे ही आपको इलाज बताया जाए जैसे कि आपको पता है कि करोना काल चला हुआ है और इसमें सरकार की गाइडलेंज बार बार आ रही है कि अपनी इम्मिनिटी को स्ट्रोंग बनाए रखे तो इम्मिनिटी को कैसे स्ट्रोंग बना सकते हैं मैं अभी आपको बताता हूँ तो चलिए सुरू करते हैं आज की वीडियों आज की वीडियों में हमारा टोपिक है लेमन जैसे कि आप देख पा रहे हैं लेमन दुनिया भर में पोपलर है और मैक्सिमम डेशों में इसका यूज किया जाता है न्यूजिलेंड, अस्टेलिया, कनेड़ा, फिल्लेंड, जर्मनी, प्रास, फीजी जैसे डेशों में बहुत सारी रिसर्च अभी निम्बू पर चल रही है और बहुत सारी रिसर्च इ और यह बहुत सारी बिमारियों का इलाज करने में भी सक्षम है इसलिए बहुत सारे डॉक्टर अलग-अलग बिमारियों में इसको रिकमेंड करते हैं और देखा गया है कि बहुत सारी बिमारियों के लिए जो मेडिसन बनती है उसमें भी इसका यूज किया जा सकता है इसल यह इसको अलग-अलग देशों में बोला गया है फ्रूट और वेजिटेवल और मेडिकेटिड प्लांट निम्बु को अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है इसको फ्रूट के नाम से भी जानते हैं वेजिटेवल के नाम से भी जानते हैं और कुछ important गुन इसके बता देता हूं जैसे कि सरकार की guidelines आ रही हैं बार-बार की immunity को strong बनाए रखें ताकि आप बहुत सारी बिमारियों से दूर रहें लगभग 100 gram निम्बू के अंदर 88% vitamin C है जो आपकी immunity को strong बनाएगा energy level को maintain रखेगा इसलिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप अपने daily life में निम्बू का यूज करना सुरू करें लगभग 2 निम्बू आपके दिन भर के vitamin C की खपत को complete कर देंगे जितना body structure को vitamin C एक दिन में चाहिए आप सिरफ 2 निम्बू यूज करकर routine में इसको complete कर सकते हैं इसके बाद आपको vitamin C को पूरा करने के लिए कोई भी medicine की जरूर नहीं पड़ेगी vitamin C की कमी आप इससे पूरी कर सकते हैं इसके इलावा बहुत सारे doctor इसको cancer में भी recommend करते हैं यदि आपको cancer है तो आपको निम्बू के लिए बहुत सारे doctor recommend करेंगे क्यूंकि ये cancer में भी बहुत ज़्यादा उपयोगी माना गया है और इसकी anti-oxidant की जो quality है वो आपको बहुत सारे रोगों से लड़ने की अक्समता देती है और बहुत सारे बिमारियां आपकी ठीक हो जाती है anti-oxidant गून के कान ये बहुत ही उपयोगी माना जाता है इसके इलावा निम्बू में और बहुत सारे गुन है जिसके बारे में आपको मैं अभी बता देता हूँ वीडियो लंबी ज़्यादा ना हो इसलिए मैं अभी इसकी main-main बिमारियां बता देता हूँ कुछ दोक्टर आपको recommend करेंगे इसको fat loss करने में और weight loss करने में इसको आप किसी भी vegetable के साथ, juice के साथ, fruit के साथ, किसी भी खाने में और liquid के साथ mix करकर या direct आप निम्बू का 7 कर सकते हैं और आप fat loss कर सकते हैं बहुत सारे डोक्टर आपको recommend करेंगे कि आप simple पानी में, भून गने पानी में या juice में या पानी में खाली पेट, honey के साथ mix करकर आप लेकर weight loss और fat loss कम कर सकते हैं यदि आपके मसूडे में blood आ रहा है या कभी आया होगा या कभी आ जाए तो आप समझना कि ये vitamin C और calcium की वज़े से हैं यदि आप निम्बू का शेमन करेंगे तो आपके मसूडे बहुत ज़्यादा strong रहेंगे और स्वस्त रहेंगे इसके इलावा निम्बू के अंदर sodium, potassium, magnesium, calcium, iron जैसे गुन पाए जाते हैं इसमें calorie और B6 जैसे तत्तो भी हैं जो हमारे स्रीर में अलग अलग बिमारियों के treatment के लिए डोक्टर रिक्मेंड करते हैं और बहुत सारी सज़तों में ये पाया गया है कि बहुत सारी बिमारियां इसे ठीक होती हैं बहुत सारी medicine में इसको यूज करते हैं और skin की allergy के लिए भी इसको यूज किया जाता है इसका paste बना कर आप skin पे लगा सकते हैं और बहुत सारी allergies को आप इसे ठीक कर सकते हैं मैं आप सब को बताना चाहूंगा कि निम्बू कितनी मात्रा में लें कैसे लें एक बार अपने family doctor के साथ discuss कर लें क्यूंकि हर patient की medical history, environment, body structure अलग-अलग होता है उसके according ही doctor आपको recommend करेंगे इसके इलावा जैसे कि मैंने बताया इसमें potassium पाया जाता है जो आपकी mass species के विकास के लिए बहुत ही लाबदायक है हमारे mass species कभी कभी किसी region से damage हो जाती है तो ये इनको improve करता है और विकास करता है इसके इलावा ये हमारे तंतरी का तंतर को सुचारो रूप से चलाने के लिए potassium का बहुत ज़्यादा हात होता है इसके इलावा निम्बू के अंदर calcium पाया जाता है जैसे कि आपको पता है हमारी बनावत हम कैसे दिखाई दे रहे हैं इसका लगभग 90% स्रे calcium को जाता है क्यूंकि हमारा 90% body structure हडियों से बना हुआ है और हडियों की मजबूती के लिए calcium बहुत ज़्यादा जरूरी है calcium से हमारी हडियां मजबूत होती है हमारे सरीर का body structure अच्छा बना रहता है और हम सुन्दर दिखाई देते हैं इसके इलावा calcium बहुत सारी बिमारियों में भी इलाज के लिए लिया जाता है और निम्बू का एक और गुन है इसमें iron भरपूर मात्रा में है iron हमारे सरीर का बहुत ही important हिस्सा है क्योंकि जो oxygen level हमारे सरीर से दिमाग तक जाता है उसको maintain करने में iron की बहुत बड़ी भूमिका होती है इसके इलावा बाल जड़ना शरीर में कमजोरी आना ये भी iron के लक्षन है यदि आपके शरीर में iron रहेगा तो आपका शरीर कभी भी बाल नहीं जड़ेंगे कमजोरी नहीं आएंगे इसके इलावा इसमें magnesium भरपूर मात्रा में पाया जाता है magnesium जैसा कि आपको पता है ठकान, सीरधर्द, चिंता, आदी जैसे बिमारियों में इसको यूज किया जाता है यदि आपको depression है, किसी चीज की चिंता है, सीरधर्द है तो आपके शरीर में magnesium की कमी हो सकती है जो आप निम्बू से पूरा कर सकते है इसके इलावा इसके अंदर antioxidant गून होने के कार ये बहुत सारी बिमारियों में इसका यूज किया जाता है जैसे कि मैंने बताया कि इसके अंदर calcium के इलावा calorie भी पाई जाती है जो हमारे daily routine में यूज करते है लग भग 100 ग्राम निम्बू के अंदर 29 कलरी आपको मिल जाएगी इसके इलावा बहुत सारी medicine में skin allergy में इसको आप यूज कर सकते हैं और अपने सरीर को सुन्दर सुडोल और बिमारी रहित बना सकते हैं मेरा नेच्रोपैथी का ट्रीट लक्षे है कि मैं आपको नेच्रोपैथी के information घर बाठी ही दूँ ताकि आप routine में इसको यूज करकर बहुत सारी बिमारियों का इलाज कर पाएं और अपने life को अच्छा बना पाएं और long life आप जी पाएं यदि आपको मेरी वीडियो जड़ा सी भी informative लगी हो तो मैं चाहूँगा कि मेरी वीडियो को आप like करें चैनल को subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सगे संग्यों पे share करें ताकि वो इस वीडियो को देख कर बहुत सारी बिमारियों का treatment कर पाएं और hospital के भारी भरकम बिनों से बच पाएं इसका सेवन आप juice के साथ simple पानी के साथ ले सकते हैं कि जैसा आप देख पा रहे हैं और अलग-अलग देशों में अभी research जारी हैं जैसे ही कोई नई update इसके regarding होगी मैं आपको नई वीडियो बना कर दे दूँगा तो आने वाली वीडियों के साथ के लिए मेरे साथ जुड़े रहें निम्बू का सेवन करें और अपने श्रीर में calcium, potassium, sodium, magnesium, iron कल्दी जैसे important तत्मों को पूरा करने के लिए निम्बू को अपनी life में लेकर आएं आज के लिए इतना ही thank you so much